अगर आपके स्कूटर में भी इस तरह का प्रॉल्म हो रहा है तो आपनों समाझ में आ जाएगा इस तरह का साउंड आता है हलो दोस्तों मैं हूँ अभी सेख आपका सेल्फ रिप्यर गुरू जी दोस्तों यह है वो प्लेजर जिसका हमने इंजन रिप्यर किया था और इसके सस्पेंशन में भी प्रॉल्म है मैंने उसी समय बोला था कि हम लोग इसके बॉड़ी को भी रिप्यर करेंगे बट लॉक्ड है अभी इसके बॉड़ी को तो हम लोग रिप्यर नहीं कर सकते हैं बट इसका सस्पेंशन का पार्ट मेरे पास है और सस्पेंशन बहुत ही किटकल कंडिशन में है जब यह रोड पे चलता है बैड रोड पे तो बहुत ज्यादा यहां से साउंड आता है बहुत ज्यादा सा है एक्टिवा के लिए प्लेजर के लिए मैस्टों के लिए जितना भी है इस तरह का जो सौकर आता है स्प्रिंग वाला सब के लिए सेम डिजाइन होता है और अगर आप यह वाला देखेंगे तो सब के लिए सेम है आप सब का समझ में आएगा और यह सब के लिए कॉमन प् और आपको समझ में आ जाएगा कि एक्चुली प्रॉल्म कहां से आता है कहां से यह साउंड आता है तो पहले मैं यह कभर ओपन कर लेता हूं यह देखिए और मैंने इसमें इसमें बोल टाइप का लगा दिया है तो यहецजी होता है open करने में कि स्कूर से बिंटर है यह सट्राइब काभी कभी जाब हो जाता है तो यह लुफरें चांभ किस तरह का आता है आपको समझ में आएगा जब यह बैड रोड पर जाता है तो यहां से साउंड आता है यह देखिए यहां पर इस तरह से साउंड आता है इसमें से मैं रोड पर तो चला कि आपको नहीं दिखा पाऊंगा बट साउंड आपको पता चल जाएगा अगर आपके स्कूटर में भी इस तरह का प्रॉल्म हो रहा है तो आपनों समझ में आज जाएगा इस तरह का साउंड आता है यहां से और यहां पे एक कुसंड बुस होता है वही बुस इसका डैमेज हो गया है और इसे लिए problem आ रहा है तो हम लोग इसका cushion bus replace करेंगे और साथ ही साथ जब हम लोग इसे open करीं रहें तो यहाँ पर जो link bus है यह भी हम लोग replace कर देंगे तो problem यहाँ पर यह जो cushion bus है उसका है बहुत लोगों को क्या लगता है कि यह जो suspension है यह damage हो गया है यह old हो गया है तो वो लोग यह complete suspension को ही replace करने लगते हैं बट ऐसा कुछ भी नहीं है यह suspension जल्दी खराब नहीं होता है यह जो pleasure है यह 2010 model है और अभी भी यह completely healthy है अगर हाथ से आप इसे press करते हैं suspension को और यहाँ पर कोई भी आपको major play देखने को नहीं मिलता है आप इसे press नहीं कर पाते हैं मत्तब यह सही है इसमें कोई problem नहीं है और यह जो sound है यहाँ पर cushion boost का है और जो unbalanced हो जाता है यह आपका यहाँ से जो आपका link boost है वहाँ से problem होता है तो सब कुछ को हम लोग open करते हैं और जैसे से आप इसे देखेंगे आपको सब कुछ पुरा अच्छे से समझ में आ जागा और अगर आपके पास भी इस तरह का कोई scooter है जिसमें इस तरह का suspension यूज किया गया है तो आप इसे खुद से repair कर पाएंगे और आजकल telescopic suspension आने लगा है और बहुत सारे से comment आते हैं जिसमें लोग बोलते हैं कि मेरे पास active है मेरे पास pleasure है मेरे पास master है और इसमें इस type का spring type का suspension है तो इस से telescopic type में कैसे convert करना है तो दोस्तों आप telescopic type में convert कर सकते हैं बट बहुत कुछ उसमें replace करना पड़ेगा और बहुत ज़्यादा खर्चा लगेगा और ये जो suspension है थोड़ा सा इसका performance लो है बट ये बहुत ही reliable होता है बहुत ही reliable होता है और इसका maintenance भी बहुत ज़्यादा लो होता है यहाँ पे देखिए ये जो इसका spring है दो साल पे आप कितना drive करते हैं उस पर depend करता है आपका उसका oil seal damage होता है बहुत ज़्यादा motorcycle में तो कम होता है बट scooters में बहुत ज़्यादा उसका oil seal damage होता है अगर आप कहीं ऐसे जगह रहते हैं जहाँ पे road थोड़ा सा खराब है तब तो और भी ज़्यादा अब पूरे आपको suspension को open करना पड़ेगा उसमें फिर seal डालना पड़ेगा वाइल डालना पड़ेगा वह maintenance बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है बट अगर आपके पास इस तरह का है तो ठीक है थोड़ा सा इसका performance लो है और तब ही जा करके इसका link बाहर आएगा मेरे पास penetrating spray भी खतम हो गया है प्रॉल्म हो जाता है यह जाम हो जाता है तो बहुत प्रॉल्म करता है फाइनली यह बाहर आ गया यह देखिए इसी की बात में कर रहा था दोनों साइड का जो सौकर है उसका जो बुस रहता है कुसन बुस वो आपका डैमेज हो गया है और यह देखिए यह फ्री हो गया है तो यही प्रॉल्म है जिसके करन की साउंड आ रहा है वट धक्रॉल्म कना की मैंट की तर ए कर रहा है यहाँ क के उसका उसकी करा भाम प्हुल्म ग्र्वल्म रहा है इसे भी हमने लूज कर लिया बाद में जब वील बाहर निकल जाता है तो प्रॉलम होता है इधर भी हम लोग उपन कर लेंगे इसे अभी ही हम लोग यह लिंक वाले नट को हम लोग अभी ही लूज कर लेंगे जो कि बाद में जब वील बाहर आ जाता है तो प्रॉलम होता है यह तो इसे आप अभी ही लूज कर लिजिए जितना पॉसिबल हो यह देखें उसके बाद हम लोग यह एक्सल बाहर निकाल लेंगे इसके बाद यह एक्सल हम लोग बाहर निकाल लेंगे इससे आपको क्यार फुली बाहर निकाल लेना है यह देखें आपका यह एक्सल बाहर आ गया बहुत ही प्यार से और उसके बाद यह वील आपका कंप्लेटली आ जाएगा बाहर इसको आप बाहर निकाल लेजिए आपका ड्रम और वील इसको हम दो साइड कर लेते हैं अभी इसका काम नहीं है तो यहां पे देखें कि मैं किस चीज़ का बात कर रहा था यह देखें यह देखें यही में प्रॉल्म है यह देखिए यहां पर यह जो छोटा वाला बुस देख रहे हैं मैटल बुस और यह जो सस्पेंसन है इस दोनों के बीच में एक कुसन बुस रहता है नाइलोन का तो वो इसमें तूट गया है इसलिए यह देखिए जब भी यह बैड रोड में जाता है तो यह इस तरह से टकर जाता है और यह sound create करता है और दोनों में कुसन बुस तूट के बाहर आ गया है बहुत यह Old है तो यह खतमी हो गया है यहाँ भी नहीं है इस side भी यह देखिए यहाँ भीcycle है दिके नामों निसान नहीत है कुसाण बुस का दो जब मैं लगाओं गा तब आपको शमझ में साउंड आता है तो यही में प्रॉल्म है अब मैं आपको एक इंग्पॉर्टेंट पॉइंट बताता हूं कि कैसे आपको पता चले का यह जो सस्पेंशन स्प्रिंग आपके स्कूटर में लगा है यह हल्दी है कि नहीं तो इसको आप इस तरह से UP and Does करके देखिए अगर इस में आपको कोई भी प्ले नहीं दिख रहा है यह कोई भी प्लिय आपको नहीं दिख रह है या फिर अगर आप इसको प्रेस करें तो अप प्रेस नहीं कर पा रहे हैं मतलब की यह अभी हेल्ंदी है इसका अंदर से spring तूटा नहीं है, यह अभी perfect है, और अगर इसमे spring कभी-कभी तूट जाता है, तो फिर यह completely lose हो जाता है, आप easily इसको up and down कर सकते हैं, तो यह अभी इसमें नहीं हुआ है, मतलब कि यह healthy है, और इसके अंदर कोई भी damper नहीं होता है, कोई भी oil नहीं होता है, स समझें कि damage हो गया, बट अभी इसमें spring नहीं तूटा है, तो इसे आप up and down नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए यह अभी healthy है, तो इस link को हम लोग simply बाहर निकाल लेंगे, इस तरह से यह easily बाहर आ जाएगा, एक nut board से यह जुड़ा रहता है, इसे हम लोग को simply बाहर निकाल लेना ह यह देखिए, बहुत ही प्यार से बाहर आ गया यह, यह complete और जब इसका bus damage हो जाता है, तो या तो यह jam हो जाता है, या इसमें बहुत ज़्यादा play आ जाता है, तो इसमें भी play आ गया है, तो जब हम लोग यहाँ पे काम करी रहे हैं, तो complete इसका bus set हम लोग replace करेंगे, यह द बनाया था, एक्टिवा पर मैंने बनाया था, यह देखिए, यह आपका बाहर आ गया है, इसी bus को हम लोग replace करना है, और यहाँ पर यह जो आप देख रहे हैं, यहाँ से lubricate किया जाता है, जो कि rarely कोई करता है, यहाँ पर यह grease निपल है, और देखिए, completely clogged है यह, तो इसका bus हम लोग replace करेंगे, तो इसे भी मैं इसी तरह से open कर लेता हूँ, दोनों बाहर आ जाएगा, तो मैं सारे components को अच्छे से clean कर लेता हूँ, उसके बाद हम लोग इसमें install करेंगे new bus, तो यह है हमारा link और इसके old bus को हम लोग को remove करना है, और यह थोड़ा सा भी critical condition में है, यह द तो आपको इसको प्यार से बाहर निकालना है, कभी कभी यह बहुत rotate कर देता है बाहर आने में, पर इसका plate आपको बाहर निकालना है, दोनों में से एक plate भी बाहर आ जाएगा, तो हमारा काम easy हो जाएगा, और जब भी इस तरह का आप काम करें, तो आप gloves का use चलू किजिए, और मुझे तो यहाँ पर camera operate करना पड़ता है, तो gloves का usement नहीं कर पाता हूँ कभी कभी, यह देखिए, इसका plate आगया एक बाहर, कभी कभी बहुत difficult हो जाता है, यह देखिए, इसका plate आगया बाहर, इसके बाहर, इसके बाद, यहाँ पर, इसको भी बाहर निकाल लेंगे, यह देखिए, यह पुरा वियर हो चुका है, यह loose हो गया है, यह देखिए, यह आगया बाहर, और उस side का bus बाहर नहीं आया है, तो हम लोग इसको इस तरह से hit, थोड़ा सा करना पड़ा, यह already wear किया हुआ था, तो यह बाहर आ गया है, कोई बात नहीं, बट कभी-कभी यह easily नहीं आता है, तो आपको इस तरह का rod use करके, इसे hit करना पड़ता है, तो यह तो easily बाहर आ गया है, और यहाँ पर grease nipple है, मैंने इसे lose कर लिया है, तो सब कुछ को हम लोग अच्छे से पहले clean कर लेंगे, तो मैंने इस link को बहुत ही अच्छे से clean कर लिया है, और जब मैं clean कर रहा था इसे, तो मैंने देखा कि यह जो link है, यह थोरा सा cut गया है यहाँ पे, अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, तो यह link यहाँ से cut गया है, यह wear कर गया है, इधर भी, और नीचे तो ठीक है, यह थीक है, और इधर भी, दोनों side से यह cut गया है, यहाँ से, आपको दीख रहा होगा, यह जो portion है, यह cut हुआ है, यह जो diameter है, यह बढ़ गया है, तो इसमें problem आया है, बट अभी ज़्यादा यह wear नहीं किया है, तो यह च चल जाएगा काम इसका, एक्चली अभी lockdown का भी time है, तो अभी यह link market में मिलेगा नहीं, बट अगर बहुत ज़्यादा यह cut जाता है, तो आपको इसे replace करना पड़ेगा, एक्चली यह cut था क्यों है, मैं आपको बताता हूँ, यह जो bus आप देख रहे हैं, left और right, दोनों इस तरह से इसके अंदर में set रहता है, यह move नहीं करता है, बुस, और यह जो आपका pin होता है, यह इसके अंदर move करता है, यह complete assembly इस pin के उपर move करता है, यह देखे, मैं आपको बताता हूँ, यह देखे, यह आपका ऐसे move करता है, इस तरह से, यह देखे, ऐसे move करता है, बत होता क्या है, कि अगर आप इसमें greasing नहीं करेंगे, इसमें lubrication नहीं करेंगे, तो इसमें problem हो जाता है, और यह जो pin और यह जो bus है, दोनों seize कर जाता है, single piece हो जाता है, और यह complete assembly ऐसे ऐसे इस link के अंदर move करने लगत करना चाहिए ऐसे ऐसे यह दोनों को अपने में रिलेटिव मुवमेंट होना चाहिए बट यह दोनों एक हो जाता है और इस link को damage करने लगता है यह complete ऐसे rotate होने लगता है तो यह जो बुस ऐसे रोटेट करता है इसके अंदर ऐसे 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 तो ये link को damage कर देता है यहाँ पे देखे ये जो हमारा old है ये हमारा seize कर गया है और ये इसके अंदर rotate नहीं कर रहा है ये tight हो गया है तो ये complete ऐसे-से rotate करता है तो यहाँ पे इस portion ने cut कर दिया है link को यहां पे आपको mark दिखाऊगा तो इसी से आपका link damage हो जाता है और एक बार अगर damage हो जाता है बहुत ज़्यादा अगर damage है तो आपको उसको replace कर देना चाहिए नहीं तो फिर आपका handle unbalance field होगा और यह जो link है यह बहुत ही heavy होता है और इस पे बहुत ज़्यादा load आता है तो अगर सही time पे अगर आप इसे lubricate नहीं करेंगे तो इस तरह से यह pin और bus seize कर जाता है और वही आपका link कर जाता है तो चलिए इसमें हम लोग bus install करते हैं तो यहां पे हमारा bus रहता है और bus के उपर हमें o-ring चड़ाना पड़ता है यह देख इस तरह से और इससे एक पर अच्छे से आप move कर लिए इस तरह से यह देखे तो सही जगह पर यह आ जाता है अपना normal और यहां पर इस bus को हम लोग को यहां पर fit करना होता है तो यह अभी cut गया है तो यह इसमें easily यह जा रहा है तो आपको यहां पर grease लगाना होता है और यहां पर grease लगाना होता है और उसके बाद इससे fit करना होता है तब जाकर यह अंदर जाता है फिट करने के बाद बट ये cut गया है इसलिए easily जा रहा है तो left और right में आपको ये bus लगा लेना इस तरह से ठीक है perfect उसके बाद ये जो आपका cap है इस cap को आपको fit करना है बट फिट करने के पहले इसमें आपको grease लगा लेना है ये देखें इसको आपको o-ring में fit होता है तो इसमें आपको grease लगा लेना अच्छे से ये देखें अगर सॉप्स अभी खुला रहता तो इस लिंक को मैं चेंज कर देता बट अभी प्रॉल्म है सॉप्स क्लोज्ड है तो इसको हमें अभी यूज़ करना है और नेक्स टाइम जब हम लोग ओपन करेंगे तब इससे हम लोग रिप्लेस कर देंगे यह देखें क्योंकि यह लिंक कट गया है बट अभी हमें यही उस करना पड़ेगा यह देखें सिर्जट ए कि और मैंने दूसरे वाले लिंक को बनाया था तो यह पर्क्फेक्ट है इसमें कोई भी कट नहीं है यह पर्फेक्ट है तो अभी एक लिंक मेंज तैमेज़ में और एक ठीक है तो काम चलेगा य यह देखिए यह परफेक्ट है इसका जो बुस है परफेक्टली था इसमें थोड़ा बहुत लुब्रिकेंट बचा हुआ था तो यह कटने नहीं दिया है तो आप भी एक बात का ध्यान रखिए कि इसे टाइम टु टाइम आप लुब्रिकेंट कीजिए और कैसे करता है मैं आपको बताऊंगा तो आपको करना है नहीं तो इस तरह से आपका लिंक कर जाता है और यह लिंक कॉस्टली रहता है तो एक साइड हमने कैप इंस्टॉल कर दिया और दूसरे साइड भी हमें कैप इंस्ट और लिंक और उसमें कोई भी रिलेटीव मुव्मेंट नहीं होता है तो यह देखिए हमारा पिन आ गया अपने जगह पर परफेक्टली हमें से सेट कर देना है यह देखिए यह आगया पिन और उसके बाद यह कैप हम लोग इस्टॉल कर देंगे आराम से यह हमारा अच्छे स से इंस्टॉल्ल हो गया है अब इसे हम लोग लूब्रिकेट करेंगे यहाँ पर तो लूब्रिकेट करने के लिए आपको कमप्रिट एसेम्ली ऊपर करने का कोई जो जोती है है यहाँ पे एक वोल दिया रहता है और होल के ऊपर यह आपका इसका grease nipple दिया रहता है और जो grease gun रहता है वो यहां पे लगा के आप lubricate कर सकते हैं इसका मैं construction आपको बताऊंगा कि इसका construction कैसे रहता है बट सपूझ आपके पास grease gun नहीं है तो कोई बात नहीं आप इस तरह के syringe का help ले सकते हैं इसे lubricate करने के लिए तो यहां पे इसे आप इस तरह से लगा दिजी ठीक है और यहां पे इसे हम लोग बहुत ही जोड से प्रेस करेंगे पुगा energy लगा करके तो यह अंदर में grease completely फिल हो जाता है और यह देखे थोरा सा आप ग्रीस बाहर भी आते हुए दिखेगा तो यह अच्छे से lubricate हो गया perfectly ठीक है और उसके आप इस grease nipple को यहां पे लगा दिजे और इस grease nipple का मैं आपको construction बताता हूँ यह जो grease nipple होता है यहां पे एक छोटा सा आपका ball होता है और यह spring loaded होता है यह देखे इसको आप प्रेस करेंगे तो यह अंदर चला जाएगा इस तरह से अंदर चला जाएगा यह देखें इसको आप प्रेस करेंगे तो यह अंदर चला जाएगा और इसी के थुरू आपका grease अंदर चला जाता है और जब आप grease gun remove करेंगे तो फिर तरह यह अपने जगा पर आ जाएगा कोई भी impurity इसके अंदर नहीं जाएगा तो इस तरह से एक काम करता है तो आपको one year, one and half year में एक बार इसे lubricate करना चाहिए अगर आपके पास grease gun है तो आप grease gun का यूज कर सकते हैं और अगर नहीं है तो इस तरह का स्रींज का यूज कर सकते हैं बट स्रींज का यूज करने में आपको इसको खोल लेना है और तब आप फिर्ट किजिए तो यह इस तरह से काम करता है यह देखिए यह देखिए आपको समझ में आ रहा होगा यह spring loaded होता है जैसे ही आप प्रेस करेंगे अंदर चला जाएगा और जब आप इसको open करेंगे और जब आप इसको release करेंगे तो यह वापस अपने जगा पर आ जाएगा ठीक है तो इस तरह से काम करता है तो हम हमने दोनों link में new bus install कर दिया है greasing कर दिया है और यह ready हो गया install करने के लिए और अगर आप इससे हर एक साल या one and a half year के बाद और अगर two years भी है एक बार अगर आप इससे lubricate कर देंगे तो इस bus का life बहुत ज़्यादा रहता है years and years बिना कोई tension की यह चलता रहता है बहुत अच्छा से यह काम करता है बट अगर आप lubricate नहीं करेंगे इसके old owner ने इससे lubricate नहीं किया था लोग भूली जाते हैं इस पे किसी का ध्यानी नहीं जाता है और अगर आप ध्यान नहीं देंगे तो पहले आपका यह pin और यह bus seize करेगा अपस में क्योंकि देखिए य यह pin और bus seize करेगा अपस में और उसके बाद यह complete assembly इस तरह से rotate करेगा और आपका link भी damage कर देगा और link आता है costly तो आईए इसे हम लोग इस्टॉल करते हैं तो यहाँ पे यही था cushion bus जो कि damage हो गया था यह देख सकते हैं यही है cushion bus जो कि इसका damage हुआ था तो यह हम लोग लग लगा देंगे और यहाँ पर थोड़ा सा grease आपको लगा देना है थोड़ा सा यहाँ पर थोड़ा सा relative movement होता है तो आपको grease यहाँ पर लगा देना है और यह जो है बुस यहाँ पर टॉल हो जाएगा यह देखे इस तरह से उसके बाद यह जो link हमने बुस लगाया इसमें यह link हमें लगा देना है और यहाँ पर इसको tight कर देंगा हम लोग बहुत ही अच्छे से इसे completely tight कर देना है इस nut बोल्ड को और यह फाइनली यहाँ पर आ जागा इस तरह से और यहाँ पर एक्सल लगेगा तो दोस्तों मैंने link को tight कर लिया है यह बहुत अच्छे से इसमें free movement है बहुत ही perfectly यह काम कर रहा है तो अब इसमें हम लोग वील इंस्टॉल कर देंगे बहुत ही प्यार से इसमें हम लोगों को वील इंस्टॉल कर देना है और एक्सल में आपको थोड़ा सा grease लगा लेना है तो यहां पर इसके नट को हम लोग लगा लेंगे एक्सल के उसके बाद जितना भी ब्रेक का connection है सब कुछ हम लोग कर लेते हैं उसके बाद यह ready हो जाएगा तो दोस्तों मैंने इसके सारे nuts, bolts, brake, cables सब कुछ मैंने attach कर लिया है और यह completely fit हो गया है और इसका जो problem था जो यहां से इसका cushion boost damage हो गया था यह problem इसका solve हो गया तो दोस्तों मैं उमीद करता हूँ कि यह video आपको अच्छा लगा होगा और अगर आपके scooter में भी इस तरह का problem आता है इस तरह का जितना भी suspension आता है हीरो और हंडा में सब में यह problem आता है अगर यह cushion boost damage हो जाता है या link boost damage हो जाता है तो बहुत अजीब type का sound आता है तो अगर आपके scooter में भी इस तरह का problem आता है तो आप बहुत आसानी से समझ पाएंगे एक बार आप इसे open करके यहीं से check कर लिजेगा कि यह हिल तो नहीं रहा है अगर हिल रहा है मतलब आपका cushion boost damage हो गया है और उसके बाद यहां पर आप देख सकते हैं इस link boost को मैंने complete detail में मेरे इस channel का यही motive है कि अगर आप कुछ खुद से repair करना चाहें तो मैं complete detail में आपको बता देता हूँ एक nut bolt एक वासर एक पार्ट उसका price क्या है टूल कैसे use कर रहे हैं टूल कौन सा use कर रहे हैं कैसे उस open कर रहे हैं थोड़ा सा लंबा हो जाएगा आपको boring भी लग सकता है बट अगर आप सचमुच repair करना चाहते हैं तो मैं हर एक चीज को बहुत अच्छे से detail में बता देता हूँ ताकि जब आप खुद से repair करें तो आपको कोई भी tension ना हो कुछ भी confusion ना हो प्लस मेरा एक और motive रहता है कि आपको inspire करना कि आप इसको खुद से कर सकते हैं कोई बरा चीज नहीं है कोई rocket science नहीं है अगर service center वाले कर सकते हैं कोई mechanic कर सकता है तो आप भी कर सकते हैं और जब आप खुद से repair करेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा बहुत अच्छा satisfaction आपको मिलेगा और self repairing एक addiction है अगर आप एक बार खुद से repair करना start कर देंगे तो उसके बाद आपको service center का काम किसी mechanic का काम किसी repairman का काम अच्छा ही नहीं लगेगा कोई tension नहीं प्लस आपको experience भी मिलेगा और अगर रास्ते में कभी इदर दर कुछ खराब हो गया आपका तो आप समझ सकेंगे कि हाँ इसमें क्या problem आया होगा और आप उसे खुझ से solve कर सकेंगे तो दोस्तों यही था इस वीडियो में प्लीज वीडियो को like के अपने दोस्तों में share किये मैं चैनल सब्सक्राइब कर साथ में उस bell icon को प्रेस किये ताकि जब भी मैं को repair related video या knowledge related video आपके लिए लाओं तो आपको notification मिल सके और आप उसे सब से पहरे द सकते हैं and at last thank you thank you for watching मिलते हैं next video में